हेलो दोस्तों, आज हम बनाएँगे ओट्स की रेसिपी और यह रेसिपी जो हम बनाने जा रहे हैं वह बहुत ही हेल्दी बनकर तैयार होगी। तो इस रेसिपी को हम बनाना शुरू करते हैं। गैस पे हम एक पैन रख देंगे और पैन को हमने हल्का गर्म कर लिया है और गैस की फ्लेम को लो कर लेना है और इसमें हमने मेज़रमेंट के लिए दो कटोरे ओट्स ऐड कर दिए हैं। तो आप किसी भी बर्तन से मेज़रमेंट कर सकते हैं। तो अब हम इसे इस प्रकार चलाते रहेंगे और हमें ओट्स को थोड़ा भून लेना है और इस प्रकार थोड़े ही समय में ये अच्छे भुनकर तैयार हो जाते हैं और गैस की फ्लेम को हमें लो ही रखना है। हाई फ्लेम पर हमें ओट्स नहीं भूनने हैं। ओट्स हमारे भुन चुके हैं और अब हम पानी भी उसी कटोरे से डालेंगे जिस कटोरे से हमने ओट्स डाले हुए थे। तो हमने यहाँ पर दो कटोरे ओट्स लिया था, तो इसी से हम तीन कटोरे इसमें पानी भी ऐड कर लेंगे और पानी ऐड करने के बाद हमें इसे इस प्रकार चलाते रहना है। तो कुछ ही समय में ये काफ़ी थिक हो जाता है और हमें इसे लगभग दो मिनट तक इस प्रकार चला लेना है। और दो मिनट के बाद अब हम इसमें ऐड कर देंगे गुड़। तो आप यहाँ पर इसकी जगह पर डेट्स का भी यूज कर सकते हैं। तो यहाँ पर हमने आधा कटोरा गुड़ लिया है, जिसे हमने महीन काट लिया था। तो इस प्रकार हम इसमें इसे अच्छे से मिक्स कर लेंगे। गुड़ यहाँ पर थोड़ा गल चुका है और अब हम इस स्टेज पर इसमें ऐड कर देंगे दो कटोरे दूध। हम पूरा मेज़रमेंट कटोरे से ही कर रहे हैं। आप इसके स्थान पर गिलास या कोई भी बर्तन का यूज कर सकते हैं। तो यहाँ पर हमने दो कटोरे फुल फैट दूध लिया है और इसे हमने इसमें ऐड कर लिया है। ये पहले उबला हुआ दूध था और इसे हम इस प्रकार मिक्स कर लेंगे और गैस की फ्लेम को अब हमने हाई कर लेना है। कुछ समय के बाद हमें इस प्रकार चलाना है और चलाते चलाते हम देखेंगे कि जो ओट्स है वो काफ़ी थिक हो चुका है और वह दूध में अच्छे से मिल चुका है। तो इस प्रकार यह उबलना शुरू हो चुका है। तो हमें इसे ज़्यादा नहीं पकाना है क्योंकि हमने इसे पहले भुना हुआ है। तो ये अच्छे से पककर तैयार हो चुका है और गैस की फ्लेम को अब हमने बंद कर देना है। तो इस स्टेज पर इसे हम बंद कर लेंगे। तो ओट्स की यह हेल्दी रेसिपी बनकर तैयार हो चुकी है। तो आइए अब इसे हम सर्व कर लेते हैं। सर्व करने के लिए हमने एक कटोरा ले लिया है और उसमें हम इसे ऐड कर देंगे।
सर्विंग के लिए यहाँ पर हमने कुछ ड्राई फ्रूट लिए हैं और इसके अलावा एक बनाना लिया है जिसे काट लिया है और इसी के साथ हमने थोड़े से अनार के दाने लिए हैं। तो अब हम इसे इस प्रकार सजा लेंगे ताकि यह दिखने में काफ़ी अच्छा लगे और इस प्रकार आप कोई भी फ्रूट इसमें यूज कर सकते हैं और इसके अलावा कोई भी ड्राई फ्रूट यूज कर सकते हैं। तो यह रेसिपी बनकर तैयार हो चुकी है और यह हेल्दी रेसिपी आपको कैसी लगी प्लीज़ कमेंट करके ज़रूर बताइए और अगर रेसिपी पसंद आए तो प्लीज़ चैनल को सब्सक्राइब करें और लाइक करें, अधिक से अधिक शेयर करें। Thank you.